तो आप सभी का स्वागत है Pratibha Rasoi Hindi में। तो आपने आलू के पराठे और आलू की पूड़ी तो खूब खाई होगी, तो आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम फूली फूली aloo ki kachori, जो खाने में कुरकुरी और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए दोस्तों, आज की मज़ेदार रेसिपी है जो बनाना शुरू करते हैं। एक कप गेहूं का आटा और इधर लिए मैंने आधा कप मैदा और यहाँ लिए तीस एम एल सूजी। तो तीनों को हम मिक्स कर लेते हैं। हम तीनों चीज़ों को, मैदा को और आटे को और सूजी को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तीनों चीज़ों को मिला लिया। अब हम डालेंगे इसमें नमक। अब डालेंगे यहाँ पर दो से तीन चम्मच बड़ी रिफाइंड ऑयल। हम नमक और तेल को अच्छे से मिला लेते हैं आटे के साथ में इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मिला लिया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा डाल के पानी और एक डो बना लेते हैं इसका। एक साथ पानी नहीं डालना हमें, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और एक सख्त डो लगा के तैयार कर लेते हैं, ना तो ज़्यादा टाइट ना तो ज़्यादा गीला। हमने आटे को लगा लिया है, ये देखिए, और यहाँ पर सख्त डो लगाया जैसे मैंने बोला था उस तरीके से। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर दूसरे बर्तन में इसको ढक के रख देते हैं ताकि कि आटा है जो अच्छे से सेट हो जाए। लिया मैंने आलू, आलू को मैंने बॉईल कर लिया है, तो इनको ठंडा होने देते हैं। आलू को हम मैश कर लेते हैं अच्छे से, बारीक करने हमें एकदम। तो इस तरीके से सारे आलू को जो मैश कर लेते हैं, अच्छे से मैश कर लिया। अब डालेंगे यहाँ पे हरी मिर्ची, यहाँ डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और अदरक कद्दूकस करा हुआ। डालेंगे हम साबुत धनिया लिया है ये मैंने, और इसको मैंने दो पार्ट में मोटा मोटा दरदरा सा कर लिया है। और ये डाल देते हैं हम जीरा सिका हुआ एक छोटी चम्मच। और यह लिया मैंने सौंफ, और ये इधर लिए मैंने कस्तूरी मेथी, जिसको मैंने हल्का सा भून के लिया है इसको। देखिए, इसको बारीक कर लेते हैं हाथ से। हींग पाउडर, चाट मसाला आधी छोटी चम्मच और काला नमक। और यहाँ मैंने बनाई है कुटी हुई, देखिए नमक मिर्ची, इससे बहुत ही टेस्ट आता है अच्छा। ये बाज़ार की मिर्ची आती है वो इतना टेस्ट नहीं लाती है, ये घर पे बनाई है मैंने। मिक्सी जार में डाल के साबुत मिर्ची और नमक को मैंने पीस लिया था। तो अच्छे से मिला लेते हैं आप सभी चीज़ों को। तो यहाँ हम अच्छे से मिला लेते हैं नमक और मिर्ची को और मसाले को।
मैंने अच्छे से मिला लिया है और अब डालेंगे यहाँ पे हम गरम मसाला। और अगर आप प्याज और लहसुन खाते हो तो वो भी डाल सकते हो, मैं यहाँ नहीं डाल रही हूँ प्याज लहसुन। तो यहाँ हमारा मसाला है जो बन के तैयार हो गया है। और अब यहाँ पे हम डो की बारी आती है हमारे, तो ये भी अच्छे से सेट हो गया है, ये देख लीजिए। तो थोड़ा सा मैंने हाथों पे तेल लगा लिया है और तेल लगाने के बाद में अच्छे से मिसल लेते हैं इसको, ताकि हाथों से ये चिपके नहीं बिल्कुल भी आटा। तो यहाँ पे हमने आटे को अच्छे से चिकना कर लिया है। अब इसको हम थोड़ा सा आटा तोड़ के ले लेते हैं इसमें से और लोइयाँ बना लेते हैं हम। लोइयाँ तोड़ लिए, अब इसको हम हल्का हल्का चपटा कर लेते हैं इस तरीके से और प्लेट में रख लेते हैं इस तरीके से। तो यहाँ हमने लोइयाँ बना ली हैं और प्लेट में रख लिए हैं और यहाँ मैंने सूखा मैदा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक लोई उठा लेते हैं और इसको बेल लेते हैं हल्का सा इस तरीके से। तो यहाँ मैंने बेल लिया। अब इसके अंदर हम रखते हैं मसाला और इसको बंद कर देते हैं। हमने अच्छे से बंद कर दिया, देख लीजिए आप। और अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम थोड़ी सी वापस से हम सूखी मैदा लगा लेंगे, हल्की सी लगाना हमें, ज़्यादा नहीं लगाना है। और इसको बेल लेते हैं, हल्के हाथ से बेलेंगे। तो यहाँ मैंने बेल के तैयार कर लिए और इधर हमने गैस पर चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। हमारा तेल है जो अच्छे से गर्म हो गया, अब डाल देते हैं तेल के अंदर। तेल हमें अच्छा गर्म चाहिए, ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए तेल। जैसे जैसे सिकेगी ये ऊपर आ जाएगी अपने आप। तो अभी हम इसको पलटेंगे नहीं, जैसे ऊपर आएगी ना उसके बाद ही पलटेंगे हम। तो यह देखिए ऊपर आना शुरू हो गई है, देखिए ऊपर आ चुकी है। तो इसको पलट लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमने दोनों तरफ से इसको सेक लिया है। तो इसको अब निकाल लेते हैं हम और इसी तरीके से सारी बना के तैयार कर लेंगे हम। लीजिए मेरे aloo ki kachori है जो गर्मा गर्म बनके तैयार है। अगर आपको aloo ki kachori पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपने आलू के पराठे खाए तो बहुत होंगे, aloo ki kachori खाई है क्या नहीं खाई है। तो अपने घर पर बनाइए, आनंद उठाइए।